Hello friends friends Poco X2 कैमरे की प्रॉब्लम से आया हमारे पास। वैसे तो Poco X2 में अगर कैमरे की प्रॉब्लम आती है तो सीपीयू को रिवॉल्व करने से ही ठीक होता है फ़ोन, कैमरा बदल के ठीक नहीं होता। तो सीपीयू से ऐसी क्या प्रॉब्लम आती है वो आज इस फ़ोन में हम देखेंगे। तो जैसे हमने कैमरे को ऑन किया और तो कैमरा ब्लैक स्क्रीन पर अटक गया है। तो अब हम कैमरे को बंद करके उसकी प्रॉपर्टी को मतलब क्लियर ऑल डाटा, कैमरे का क्लियर ऑल डाटा करके फिर उसका फ्रंट कैमरा चला के देखेंगे। तो ये हमने इसका क्लियर ऑल डेटा कर दिया है और अब हम फ़ोन के फ्रंट कैमरे को चला के देखेंगे। तो ये हमने कैमरा ऑन किया और ऑन करने के बाद जल्दी से फ्रंट कैमरे के लिए ऑप्शन को दबा दिया। तो फ्रंट कैमरा इसका काम कर रहा है, लेकिन जैसे ही बैक कैमरे पर दोबारा से कर रहे हैं तो वापस वो स्टक हो गया ब्लैक स्क्रीन पर। और फिर हमने कैमरा ऑफ किया, दोबारा ऑन किया तो ना ही अब फ्रंट चल रहा है ना ही बैक चल रहा है। तो फ्रंट कैसे चलेगा, दोबारा से क्लियर डाटा करना पड़ेगा और जल्दी से फ्रंट कैमरे के लिए बटन को प्रेस करना पड़ेगा तो फ्रंट कैमरा दोबारा चलने लगेगा, लेकिन बैक कैमरा नहीं चलेगा। तो अब ये फॉल्ट सीपीयू से आता है तो क्या कारण होता है, क्यों आता है और कैसे उसको हम चेक करें। तो हमने क्या किया, हमने स्मैटिक के हिसाब से इसमें वीडियो में दिखाने की कोशिश की है कि क्या प्रॉब्लम आती है फ़ोन्स में। तो ये जो इसका मेन कैमरा है उसका जैक है, यानी कि उसका कनेक्टर कह सकते हैं आप। और अब हम इसके सभी पिन्स पर रीडिंग चेक करेंगे स्मैटिक के हिसाब से। तो यहाँ पे हमने मीटर पहले पॉइंट पर लगाया, रीडिंग आ रही है, दूसरे पॉइंट पर लगाया, रीडिंग आ रही है, तीसरे पॉइंट पर लगाया, रीडिंग आ रही है स्मैटिक के हिसाब से। और चौथा पॉइंट ग्राउंड होना चाहिए स्मैटिक के हिसाब से। उसके बाद पांचवा ग्राउंड है, पांचवें पर रीडिंग आनी चाहिए, उसके बाद छठे पर भी रीडिंग आनी चाहिए। तो जैसे ही हमने छठे पॉइंट्स पर मीटर को टच किया तो यहाँ पर कोई रीडिंग हमें नहीं मिल रही है। तो इसका मतलब है कि इस पिन पर सप्लाई ब्रेक है। अब वो सप्लाई ब्रेक है कि सीपीयू, तो सप्लाई तो ब्रेक नहीं है। तो इसमें होता क्या है, सीपीयू से जो इसका कनेक्शन है वो आ, मतलब जो सीपीयू की बॉल है, जो जिस बॉल से इस पॉइंट को कनेक्शन मिल रहा है वो डिस्कनेक्ट हो जाती है। तो फ्रेंड्स जैसे हम यहाँ गिन रहे हैं कि एक ग्राउंड दिखाया गया, बाकी जितने भी इसमें स्मेटिक में येलो पॉइंट्स या येलो प्रिंट दिखाए गए इन सब पर रीडिंग आनी चाहिए। उसके अलावा जो ग्रे हैं वो सारे ग्राउंड हैं और जो आपको स्काई ब्लू टाइप के या लाइट ब्लू दिखाई दे रहे हैं वो एनसी हैं, यानी कि नॉट कनेक्टेड। तो हमने स्मेटिक के हिसाब से ही उसमें चेक किया तो जितने भी आप येलो देख रहे हैं सब पर रीडिंग आनी चाहिए और जो ग्राउंड है वो ग्राउंड से बीप करेंगे और जो ब्लू कलर के हैं वो एनसी होते हैं, यानी कि नॉट कनेक्टिंग कनेक्टेड, उस पर रीडिंग नहीं आएगी। तो हमने लेफ़्ट साइड से छठे प्रिंट को चेक किया था, उस पर रीडिंग नहीं आ रही। तो हम बीट मैप पर जैसे ही हमने छठे प्रिंट पर क्लिक किया तो उसने दिखा दिया कि ये सप्लाई कहाँ से आ रही है। तो हम इसके इसको फॉलो करते हुए जा रहे हैं तो ये सीधा हमें सीपीयू से आती हुई दिखाई दे रही है। तो ये सीपीयू से आ रही है, थोड़ा सा जूम करते हैं इसको एक बार।
तो फ्रेंड्स देखिए, ये जो है सीपीयू की एक बोल से इसका कनेक्शन आता है। अब ये होता क्या है कि सीपीयू की ड्राई सोल्डिंग की वजह से, यानी कि सीपीयू की, जैसे सीपीयू काफ़ी सभी फीचर्स को, यानी कि सभी को पता है कि सीपीयू सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है, सभी फ़ंक्शंस को कमांड देती है सीपीयू और कैमरे को भी सीपीयू चलाती है। तो कैमरे की काफ़ी सारी सप्लाइयाँ सीपीयू से आ रही होती हैं, उनमें से एक भी सप्लाई अगर मिस हो जाती है या फिर सीपीयू के जिस बॉल से वो कनेक्ट होती है वो बॉल अपने जहाँ पर उसका टांका लगा होता है वो वहाँ पर वो पकड़ छोड़ देती है, तो कनेक्टिविटी ख़त्म हो जाती है और वहाँ पर रीडिंग आना यानी कि डायड वैल्यू आना उस पॉइंट पर आना बंद हो जाता है। तो इस फ़ोन में सीपीयू से ही ये प्रॉब्लम आती है, सप्लाई ब्रेक का कोई चांस नहीं होता। नहीं तो अगर ये फ़र्स्ट टाइम अगर किसी ऐसे फ़ोन को हम ठीक कर रहे होते तो हम क्या चेक करते कि स्मेटिक के हिसाब से सभी पॉइंट्स पर रीडिंग चेक करते, जिन पे रीडिंग आनी चाहिए उन सब पर रीडिंग चेक करते हैं, उनके जितने भी येलो पॉइंट्स हैं वो कोई भी साथ साथ ये भी चेक करते कि कोई ऐसा पॉइंट तो नहीं है जिस पर रीडिंग आनी चाहिए और वो ग्राउंड से बीप कर रहा है, तो वैसा होता तो उसको हम चेक करते हैं कि वो अगर ग्राउंड से बीप कर रहा है तो क्यों कर रहा है, उस लाइन पर लगा हुआ कोई कैपेसिटर या आ, मतलब कोई कैपेसिटर शॉर्ट तो नहीं है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है इस फ़ोन में। और दूसरी चीज़ हम चेक करते हैं कि अगर हमें कोई रीडिंग नहीं मिल रही किसी लाइन पर और फर्स्ट टाइम ऐसा कोई फ़ोन हम ठीक कर रहे होते और स्मेटिक के हिसाब से हमें जैसे कि पता लग रहा है कि वो सीपीयू से आ रही है वो लाइन, तो हम लोग क्या करते उस प्रिंट पर मीटर को बज़र पे सेट करके उस पिन पर लगाते जिस पिन पर रीडिंग नहीं आ रही है, और स्मेटिक के हिसाब से सीपीयू को उतारने के बाद जिस सीपीयू की प्रिंट से वो कनेक्शन आ रहा है उस प्रिंट पर दूसरा मीटर का तार लगाते, और यदि हमें वहाँ पर बीप मिलती तो यानी कि उसकी सप्लाई ओके है, तो हमें सीपीयू को रिबॉल करके लगाना है बस। अगर हमें वहाँ सप्लाई नहीं मिलती तो हम सीपीयू को रिबॉल करके लगाएं तो भी रीडिंग नहीं आती, तो उसके लिए हमें सीपीयू के नीचे से जंपर निकालना होता है और सीपीयू को रिबॉल करके लगाकर उस जंपर को वहाँ उस, उस पॉइंट तक ले जाना होता है जिस पर हमें रीडिंग नहीं मिल रही थी या जिसकी सप्लाई ब्रेक होती है वहाँ तक। तो फ्रेंड्स पूरे फ़ोन में हमने सीपीयू को उतार कर रिवॉल्व करके लगा दिया। अब एक बार हम मीटर से चेक करेंगे कि उस पिन पर रीडिंग आने लगी है या नहीं। तो जैसे ही आप देख रहे हैं कि रीडिंग उस पर चार सौ पाँच सौ के आसपास आएगी, पाँच सौ रीडिंग उस पर हमें मिल गई है, डाइड वैल्यू उस पर मिल गई है। तो अब क्योंकि हमने फ़ॉल्ट ढूंढा था कि कैमरे के जैक में एक पिन पर रीडिंग नहीं आ रही थी, सीपीयू लगाने के बाद रीडिंग आने लगी है, तो हमें कंफर्म है कि हंड्रेड परसेंट अब इसका कैमरा काम करने लगेगा। फ़ोन को ऑन कर दिया है, अब कैमरा चला कर देखते हैं। फ्रेंड्स कैमरा चलने लगा है। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि इसी तरह की और वीडियो हम आपके लिए लाते रहें। थैंक यू दोस्तों।